आप लोगों का आपके फेवरिट चैनल डॉट कॉम में डॉक्टर आफ टेक्सेशन और कम्प्लाइंस आज हम लोग बात करेंगे दिया या थ्री के वाइसी फॉर्म की ये अम्सीय पोडल पे आ चुका है अब हम लोग जानेगी किसे भरते कैसे हैं और क्या क्या डिटेल लगेगा इसमें क्या क्या सब्मिट करना पड़ेगा हमें और कितना टाइम लगेगा इसको भगने में चली जानते हैं तो इससे पहले कि मैं ये वीडियो स्टार्ट करूँ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगे प्लीज मैं चैनल को सब्सक्राइब करें फिर आपको दिखना होगा फॉर्म सेंड डाउनलोड वहाँ पर क्लिक करेंगे तो बहुत सारे फॉर्म सा जाएंगे तो आपको स्क्रोल डाउन करना नीचे जाना नीचे डाके देखना है कहां पर लिखा हुआ है फॉर्म डिया 3KYC यह आप सर्च करेंगे जहां e-form लिखा हुआ है उसके नीचे में आप देखेंगे कहां पर लिखा हुआ है तो जहां पर e-form with instruction kit लिखा हुआ है वहां पर instruction दिया है कि कैसे भरना है और e-form जो है उसमें आपको भरना पड़ता है तो आप e-form को सर्च करेंगे, फिर OK करेंगे, जब डाउनलोड हो जाएगा तब फिर क्या होगा, दिखे स्क्रीन कुछ ऐसा है, फिर क्या है, फिर क्या है, फिर क्या है, फिर करेंगे, खास बात क्या है, जिसमें रेड कलर का माक है, वो कंपल सरी है, वो उपको भना पड़ेगा, जब जब देखे हैं, तो बोड़ेगा, यह उसमें चेक करेंगे, कि जो डिटेल शो कर रहे है अगर करेक्ट नहीं है तो प्लीज पहले उसे करेक्ट कर वा लिजे उसके बाद यह फॉर्म भरिएगा अदर्वाइस यह पोटल एक्सेप्ट नहीं करेगा आपके फॉर्म को है सो लेंस शी क्या क्या डिटेल भना पढ़ता है है किенер websites डीटेल कि एक और खास बात यह फॉर्म नोहीं सरफ जो डारक्टर सब्सक्राद मेकरिक डेमेदर हैigonjem करेंद उनके आप कैच करने का फिर आपको देना पड़ेगा डेक्टर नेम इंटर फुल नेम और नॉट यूज अब्रिविएशन पूरा नाम आपको लिखना पड़ेगा जो फिर्स नाम है आपका लास्ट नाम है जो सर नेम है मिडल नेम अगर कुछ है तो वो फाल नेम इबन मरेड़ नमं मस्ध कि uploaded नेम तो अपने फादर का नाम अगर आप मैरेड़ हो तो अपने फादर का नाम, father का नाम आपको देना पड़ेगा, last name, middle name, फिर whether a citizen of India, क्या आप Indian citizen है, yes या no, nationality जो भी है, whether resident in India, क्या आप resident है, Indian resident है, तो yes या no, date of birth, DDMMYYY, तो इस format में आपको देना पड़ेगा, gender, male, female, transgender, income tax pen, pen number जो है, वो देना पड़ेगा, verify income tax pen पर click करना पड़ेगा, voter ID card अगर है तो देना पड़ेगा, do you have a valid passport, yes या no, अगर है तो yes और नहीं है तो no, अगर yes करेंगे तो आपको passport number भी देना पड़ेगा, driving license number अगर है तो, अधार number, हाला कि अधार number पर कोई red color कर दिया नहीं है, बट अधार number अगर अगर आप नहीं डाले तो हो सकता है, वो form accept नहीं करें आपका, आपको दिखाए कि हाँ missing detail में अधार number है, तो मैं request करूंगे, प्लीज अपना अधार number ज़रूर हाँ साथ में लेके बैठे, जब इ mobile number अपना email ID दोनों ही देना ज़रूरी है, mobile number email ID क्योंकि लिए इन दोनों में ही OTP आएंगे और दोनों ही OTP आपको submit करना पड़ेगा, so, अधार number जैसे कि मैं बताया हो सकता है, cash ना करें, ऐसा error आए, mandatory fill अधार number not entered, अगर आप सारा form भाल लेंगे, अधार number नहीं डालेंग और check form करेंगे, तो वो सकता है, ऐसा आए आपके साथ, so, अधार number खोशिश करेंगे देने का, personal mobile number, email ID, OTP अभी नहीं आएगा, पहले आप पुरा form भर लेंगे, personal residential address, जो भी residential, permanent, sorry, permanent residential address आपको देना पड़ेगा, line 1, line 2, city, state, pin, ISO country code, phone number, max, fax, तो जहाँ पर red dot नहीं है, वो box आपके लिए compulsory नहीं है, वो आप छोड़ भी सकते है, country, present residential address, whether present residential address is same as permanent residential address, yes या no, फिर ये भरना पड़ेगा, attachment, attachment में देखेंगे, proof of permanent address आपको देना must है, ये आपको देना पड़ेगा, और जिस जिसमें आपने yes किया है, जिससे कि अगर आपने आधार पे yes किया है, passport पे present address कुछ दिखाया है, तो सबसे related attachment आपको देने पड़ेगे, उसके बाद आता है, verification section, इसमें जो applicant है, जो भर रहा है, applicant, इसके लिए भरा जा रहा है, I hereby confirm and verify that the particulars given in the form herein above are true and also are in agreement with the document being attached to this form, the document being attached to the form DIR 3KYC belongs to me, I further confirm that all required documents have been duly issued by the respective government authority and are being attached to the form DIR 3KY, I further confirm that the mobile number, email address belong personally to me and I have not been declared as proclaimed offender by the economic offense court or judicial magistrate court or high court or any other court and I have no other allotted DIN other than DIN in which changes are intimated under section 154 of the Company Act or D.P.I.N. under section 7 of LLP, I shall be liable under section 448 of the Act and under relevant provision of Indian Penal Code and any other law as applicable, if the statement in this applicant is found to be false or any material false is found to have been omitted. So, यह जो लिखा हुआ, यह अपक्सेप्ट करते हैं इन सब बातों को, तब आप यहाँ पर अपना DSC के तुरू, अपना साइन यहाँ फिक्स करेंगे, to be digitally signed by the applicant. उसके बाद applicant का काम का खतम, अब जो professional है, उनका काम चालू. फॉर्म के नीचे आपको दिखाई देगा certification, क्या certify करेगा? I declare that I have been duly engaged for the purpose of certification, verification of this form. It is hereby certified that, जहाँ box है, वहाँ पर आप क्लिक करेंगे, तो एक cross आजाएगा, यानि अब उस चीजों का accept करते हैं. I have satisfied myself about the identity of the applicant and his address based on the personal of the attached document. Note, in case where the applicant is residing outside India, the particles have to be verified from the document duly attached by the attesting authority as prescribed. I have verified and attached the document of the applicant based on the original document produced before me. All required attachments have been completely attached to this application. I have gone through the provision of company act 2013 and rules there under for the subject matter of this form and matter incidental there too. And I have verified the above particulars including attachment from the original record maintained by the company applicant which is subject matter of this form and found them to be true, correct and complete. And no information material to this form has been suppressed. I further satisfy that, I further satisfy that, I further satisfy that, I further satisfy that mobile number email ID belong to the applicant director signing the form. All the filled attachment have been complete and legible attached to this form. I have kept a copy of this form attachment there too in my record for further reference. It is understood that I shall be liable for action under section 448 of the company for wrong certification if any found at any stage. To be digitally signed by, जो professional है, वो sign करेंगे, drop down box से आपको select करना पड़ेगा. कि आप किस category की professional है, मितला आप CA है, cost accountants है या CS है, होल टाइम प्रेक्तिस में होंगे, तब भी आप इसको certify कर सकते हैं. तो यहाँ पर अपना DSEF fix करने के बाद आपको whether आप associate हैं fellow है membership number COP नंबर यह सब करने के बाद आपको check form करना पड़ेगा check form करेंगा form level pre-scrutivity successful उसके बाद pre-scrutivity करना पड़ेगा तब ही आपका यह जो send OTP वाला जो बॉक्स है वो जो अभी देखरें ग्रे कलर है उसा कलर चेंज होगा ब्लू कलर हो जाएगा तो क्लिक करेंगे तो फिर OTP आएगा OTP आपकी मोबाइल नंबर में भी आएगा और इमेल आईडी में भी आएगा तो उनों OTP को आप यहाँ पर भरेंगे फिर वरिफाइड OTP कर देंगे तो उसके बाद क्या करेंगे उसके बाद आप वापस MCA पर जाएगे और इस फॉर्म को अपलोड कर देंगे खास बात यह है कि जितना भी आपने अटाश्मेंट दिया है उसको आपको खुद ही जो एप्लिकेंट है उसको एप्लिकेंट को इस फॉर्म को भर देते है तो आपको कोई चार्ज इस कोई एक्स्ट्रा फीज देनी की जोड़त नहीं है यह फ्री में अटाश्ट हो जाएगा इसके बारे में आगा आपको डिटेल जानना है कि इसका दू डेट क्या है और कि यह डी आई डी आया थी के वारे में जानना ह तो प्लीज दिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखें वहां मैंने लिंक प्रोवाइट किया है तो दिस एस मैनिशर साइनिग अफ थैंक यू बाई